देहरादून में कॉंग्रिस प्रदेश अध्यक्ष प्रितन सिंग ने भाजपा पर हमला बोला उन्होंने कहा यह भाजपा सरकार जुमले बाजों की सरकार है उन्होंने आरोप लगाया कि जिस प्रकार से देश में घटनाएं हो रही है उससे लोकतंतर खत्रे में नजर आ रहा है प्रितन सिंग ने कहा डबल इंजन सरकार के आने के बाद भी प्रदेश का विकास कहीं दिख ही नहीं रहा साथी प्रितन सिंग ने बीजेबी पर आरोप लगाया कि जीते के बाद मूदी सरकार अपने वादे से पलट गई जिस प्रकार से सरकार ने किसानों के साथ आमानवी अव्यवहार किया वह बहुत दुखद है और उन्होंने कहा कि जिस प्रकार से यूपियस सरकार ने किसानों का शिरिण माफ कर दिया उसी प्रकार से कि इन सरकार भी किसानों की समस्या का हल करे कर दो कर दो